प्राइज, कैसे हैं आप सब, आज हम जाने वाले हैं इको गार्टेन, तो बने रही है हमारे साथ, देखते रही है इस ब्लग को, ध्रीजित्थे हम आटो में बैट सके हैं, और यहां से निकल ली हैं, इको गार्टेन के लिए, कि अग्षाफ एक पिद्ध का तो में बूस लेते हैं एको गार्डेन का लुँराएन साफ की सबिगाएन लेकिन сakyam magnir कि इसलिट बूस लेते हैं इको गार्डेन का गिट कहां पर है किदर रहे अließen किни का तो कॐ एक एको गार्डेन का आगे आगे here प्रेंट्स तो आप हम इस समय इको गार्डेन पहुच चुके हैं तो चलिए इको गार्डेन एक्स्प्लोर करते हैं और देखते हैं यहां पर क्या-क्या है आप देख रहे हैं ये इको गार्डेन का छोटा गेट है और ये जो बट है ये उको गार्डेन का बड़ा गेट है मानिवर्सरी कासी राम जी ग्रीन इको गार्डेन इस समय हम इको गार्डेन के गेट के अंदर आ चुके हैं अब हम टिकट घर से टिकट लेकी चलते हैं फ्रेंड्स हमने इको गार्डेन का टिकट ले लिया है जो की जैसे ही आप इको गार्डेन में प्रेवस करेंगे आपको गेट के बगल में ही इको गार्डेन का टिकट घर देखने को मिलेगा जहाँ पर आपको 15 रुपय का टिकट मिल जाएगा इको गार्डन में सभी प्रकार की लोग आते हैं चाये वो सिंगल हो, मैरीड हो या कपल हो गार्डन के अंदर इस्थित छोटे से चड़िया घर को दिखाने जहाँ पर आपको हर प्रकार के जानवर देखने को मिलेंगे लेकिन सभी नकली है आपको ये जीराब दिकरा होगा और जीराब के थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो आपको सेर देखने को मिलेगा और ये देखिए बतक वो बबबर से वहंस भी यहाँ पर सभी प्रकार के जन्तू देखने को मिलेंगे तो फ्रेंड्स हम धीरे धीरे करके आगे बढ़ते जा रहे हैं तो फ्रेंड्स अब हम इको गार्डेन के छोटे से चिंडिया घर के आगे आ चुके हैं और चलिए अब हम आपको आगे का नजारा दिखाते हैं फ्रेंड्स इको गार्डेन में फवारा मतलब फाउंटेन भी लगा हुआ है जोगी हमारे ठीक पिछे है लेकिन हमें लग रहा है फवारा इस समय बंद पड़ा हुआ है इको गार्डेन में जो ग्रीन हाउस बना हुआ है वहां पर काफी हर्याली आपको देखने को मिलेगी चलिए हम आपको इको गार्डेन के ग्रीन हाउस का वीव दिखाते हैं यह देखिए ग्रीन हाउस में काफी फूल लगे हुए है तो चलिए हम आपको ऊपर चड़के दिखाते हैं गाइज यह हैं इगो गार्डेन के ग्रीन हाउस के पेंड और यह पेंड पौधे एक प्रकार के जाल से ड़के हुए हैं और आप लोग तो सायद इन पत्तर को जानते ही होंगे जो मौरंग में निकलते हैं उसी टाइब के पत्तरों से ग्रीन हाउस की रोड बनी हुई है गाइज हम आपको बता दें लखनवु का या जो इको गार्डेन है या करीबन 112 एकड में बना हुआ है और या इको गार्डेन चारों तरब से ग्रीन हाउस से घिरा हुआ है आप देख रहे होंगे इको गार्डेन में कुछ लोग खेल खेल रहे हैं और कुछ लोग पीछे बैठे हुए हैं तो लखनवु का इको गार्डेन लोगों के घुमने के लिए खेलने के लिए सबसे बेस्ट एरिया है और गाइज अगर आप चाहें तो यहाँ पर फोटो भी क्लिक कर सकते हैं क्यूंकि यह बैग्राउंड बहुत ही तगड़ा आ रहा है लखनवु के इस इको गार्डेन में घुमने के लिए डेली कई लोग आते हैं अगर आप यहाँ खड़ेंगे फोटो खीचेंगे तो फोटो बहुत ही बढ़िया आएगी तो आप लोग अगर कभी इको गार्डेन घुमने आएं तो फोटो जरूर क्लिक करें और अगर आप हमारी फोटो देखना चाहते हैं तब आप हमारी फोटो प्रकर गुपता 138 इ लिए इको गार्डेन के अंदर टैंकर भी रखा हुआ है अगरां आप यह देख सकते हैं इको गार्डेन में लाइन से पर लागे वह हैं और यह व्यूटो देखने में काफी मस्त लग रहा है तो अपको इको गार्डेन में बहुती सुच्छता नजार आएगी ईको पर कोड़े दान देखने को मिलेगा और अगर आप इको गार्डेन आ रहे हैं तो हमारी एड़वाज यही होगी कि इको गार्डेन में बहुत ज्यादा चलना पड़ता है तो आप थोड़ा खा पी के आएं थोड़ी हिम्मत रख के आएं क्यूंकि अगर आप इको गार्डेन घूमने आ रहे हैं तो आपको यहाँ पर पैदल ही घूमने के लिए चलना पड़ेगा गाईज अगर हो सके तो आप अपने लिए नास्ता खाना भी टिपिन में बैग मेरेक कर लेके आ सकते हैं ताकि आप जब भी थक जाएं तब आप खापी के टहलें ताकि आप पूरे इंजॉयमेंट कर सकें प्रेंड्स आपको इको गार्डेन के अंदर तो नहीं दुकान मिलेंगी बट आपको इको गार्डेन के बाहर काफी सारी दुकाने देखने को मिलेंगी प्रेंट्स अगर आप इको गार्डन में कार गाड़ी या अपने किसी निजी साधन से आते हैं तब आपको इको गार्डन में गाड़ी पार्क करने के लिए इको गार्डन पार्किंग एरिया भी मिल जाएगा साम हो चुकी है और अभर हम अपने घर जाने वाले हैं मतलब इको गार्डन से बाहर जाने वाले हैं तो यह था आज का छोटा सा अवलाग इको गार्डन का आपको यह अवलाग कैसा लगा कमेंट करके जोरुद बताइएगा और अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजेगा आपको अगली वीडियो कहां की देखनी है कमेंट में जरूर लिखिएगा ताकि हम उस पर विचार करेंगे और नया वीडियो उस टॉपिक के उपर बनाएंगे फिर मिलेंगे अगले वीडियो में और अपने उन दोस्तों को जरूर सेर किये जीगा जो इको गार्डेन देखना चाहते हैं